अगर आपको भी मेरी तरह लंबे, सिल्की, शाइनी, घने बाल पसंद है then ये वीडियो आपके लिए है।
Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं सानू। आजकल की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारे बालों को dull, damage, rough and frizzy बना देते हैं। सबकी अपनी अपनी प्रॉब्लम है। लाइक like किसी के बालों में hair fall बहुत ज़्यादा हो रहा है, किसी के बाल बहुत ही ज़्यादा रफ और ड्राई हो गए हैं, किसी के बालों की शाइन चली गई है, तो किन्हीं के बालों का बढ़ना बंद हो गया है। सबकी अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं, तो सॉल्यूशन भी सबके लिए अलग अलग होना चाहिए। ऐसे में आज मैं आपके लिए तीन hair mask लेकर आई हूँ और अच्छी बात यह है कि ये तीनों hair mask घर में पड़ी हुई नेचुरल इंग्रेडिएंट का यूज़ करके मैंने बनाया है। तो अगर आप महंगे प्रोडक्ट्स पे, महंगे hair mask पे ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहते हो, आप घर में रखी हुई चीज़ों से नेचुरल इंग्रेडिएंट का यूज करके अपने बालों को ट्रीट करना चाहते हो, अपने बालों को शाइनी, सिल्की, हेल्दी बनाना चाहते हो, तो आज की ये वीडियो एंड तक देखना। तीनों मास्क आपके लिए बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही यूज़फुल हैं। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड आपको मैं तीनों मास्क एक एक करके बताती हूँ। सबसे पहला hair mask जो हम बनाएंगे वो है हिबिस्कस hair mask, जो आपके रफ ड्राई बालों को डीपली नरिश करेगा एंड कंडीशन करेगा। इस मास्क को बनाने के लिए आपको सात से आठ हिबिस्कस की लीव्स चाहिए, यानी कि सात से आठ आपको गुड़हल की पत्तियाँ चाहिए।
आप हिबिस्कस लीव्स या फिर हिबिस्कस फ्लावर्स का यूज कर सकते हो अपने बालों को मॉइस्चराइज करने में। हिबिस्कस फ्लावर्स या हिबिस्कस लीव्स में हाई अमाउंट में म्यूसिलेज होता है जो नेचुरल कंडीशनर की तरह वर्क करता है।
इसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी कलौंजी की, जिसको ब्लैक अनियन सीड्स कहते हैं। कलौंजी थाइमोक्विनोन का एक नेचुरल सोर्स है जो बालों को बढ़ाने में हेल्प करता है। कलौंजी ओमेगा थ्री एंड ओमेगा सिक्स का भी अच्छा सोर्स है जो आपके स्कैल्प को रिपेयर एंड नरिश करता है, जिससे बालों का टूटना कम हो जाता है। कलौंजी आपके बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, जिससे बालों का टूटना या फिर झड़ना कम हो जाता है। ये आपके स्कैल्प को अंदर तक नरिश करता है, जो हेयर ग्रोथ को बूस्ट करने का काम करता है। इसके साथ ही ये आपके बालों में प्रीमेच्योर ग्रेइंग को भी रोकता है। और ये सारे कलौंजी के बेनिफिट्स आप एक हेयर ऑयल में पा सकते हो, जिस हेयर ऑयल को मैंने अपना hair fall रोकने के लिए यूज किया है। ये ऑयल है वंसार का 100% pure cold pressed kalonji hair oil, जो एक आयुर्वेदिक हेयर ऑयल है जो वेस्ट बंगाल के फाइनेस्ट कलौंजी सीड्स से तैयार किया गया है। इस ऑयल को कोल्ड प्रेस्ड मेथड से तैयार किया गया है ताकि इस ऑयल के 100% न्यूट्रिएंट्स सुरक्षित रहें। ये ऑयल 100% प्योर है क्योंकि इसमें ना ही कोई प्रिजर्वेटिव्स या फिर फ्रेगनेंस को ऐड किया गया है एंड बाकी अदर हेयर ऑयल्स की तरह ना ही इसमें मिनरल ऑयल है, ना ही पैराबिन या फिर केमिकल।
तो अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा थिन हैं, बहुत ही ज़्यादा hair fall हो रहा है, hair loss हो रहा है, बालों में ग्रोथ नज़र नहीं आ रही है, तो आप एक बार इस आयुर्वेदिक हेयर ऑयल को यूज करके देखो। भले ही आपको मार्केट में बहुत सारे हेयर ऑयल मिलेंगे विद मल्टीपल इंग्रेडिएंट, बट ये एक ऐसा आयुर्वेदिक हेयर ऑयल है जिसमें कलौंजी जैसे इंग्रेडिएंट का यूज किया गया है। कलौंजी एक क्लिनिकली प्रूवन इंग्रेडिएंट है बालों को बढ़ाने के लिए and hair fall, hair loss को रोकने के लिए। जो इस ऑयल का मेन इंग्रेडिएंट है जो खासकर आपके बालों को, आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाने के लिए तैयार किया गया है।
इस हेयर ऑयल को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप अपने बालों को डिटैंगल कर लो। थोड़ा सा ऑयल आप अपने हथेली पर लो, इसको रब करो एंड अपने स्कैल्प पर अप्लाई कर लो। फिंगर की हेल्प से जेंटली आपको ऑयल अपने पूरे स्कैल्प पर अप्लाई कर लेना है, हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए। स्कैल्प के साथ आप पूरे बालों की लेंथ पर भी हेयर ऑयल अप्लाई कर लोगे। दो से तीन घंटे के लिए तेल आप अपने बालों में रहने दो एंड इसके बाद हेयर वॉश कर लो। आप बेस्ट रिजल्ट के लिए इस तेल को अपने बालों में रात भर के लिए रख सकते हो।
Baidyanath का नाम तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, आपने भी सुना होगा। वंसार भी Baidyanath का ही एक skin and hair care brand है with 100% years of legacy. Vansaar के स्पेशल रेंज के प्रोडक्ट्स आते हैं, hair care प्रॉब्लम्स के लिए हेयर प्रोडक्ट्स आते हैं, मेच्योर स्किन प्रॉब्लम्स के लिए वंसार के स्किन केयर प्रोडक्ट्स आते हैं। अगर आप इस हेयर ऑयल को बाय करना चाहते हो तो आपकी कन्वीनियंस के लिए मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस हेयर ऑयल को बाय करने का लिंक दिया है, आप जाकर वहां से इस हेयर ऑयल को एक बार ज़रूर देखो।
तो चलो अब इस मास्क को तैयार करते हैं। इसमें आपको गुड़हल की पत्तियों के साथ ऐड करना है एक चम्मच कलौंजी और थोड़े से पानी की हेल्प से एक फाइन स्मूथ पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। अब इस पेस्ट में हम ऐड करेंगे कर्ड या फिर घर की बनी हुई फ्रेश दही। आपको इस मास्क में चार से पाँच चम्मच दही ऐड करना है। क्वांटिटीज़ आप अपनी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच कोकोनट ऑयल या फिर नारियल का तेल। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा मास्क तैयार है। ये hair mask आपके स्कैल्प को क्लीन और हेल्दी रखने के साथ आपको हेयर ग्रोथ भी देगा एंड आपके बालों को नरिश करेगा, आपके स्कैल्प को नरिश करेगा, आपके बालों को कंडीशन करेगा। दूसरा hair mask जो हम बनाएंगे ये है एलोवेरा hair mask. इस hair mask को बनाने के लिए आपको फ्रेश एलोवेरा चाहिए। एलोवेरा का जो येलो लिक्विड होता है उसको आप बाहर निकाल लोगे एंड उस पार्ट को कट करके हटा दोगे। एलोवेरा के दोनों साइड में जो कांटे होते हैं उनको हटा दोगे एंड एलोवेरा का जेल आप निकाल लोगे। एलोवेरा में बहुत सारे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं एंड मिनरल्स हैं जो आपके हेयर को, आपके बालों को मजबूत रखने में हेल्प करते हैं। इसमें फैटी एसिड्स हैं, एमिनो एसिड्स हैं एंड इसके साथ एलोवेरा बहुत सारे विटामिन्स में रिच है, like vitamin A, vitamin B twelve,
Vitamin C and vitamin E, ये सारे जो मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं, ये आपके हेयर फॉलिकल्स को हेल्दी रखने में बहुत ही अच्छी भूमिका निभाते हैं। एलोवेरा आपके हेयर ग्रोथ में हेल्प करता है, hair fall को रिड्यूस करता है एंड आपके स्कैल्प को, आपके बालों को स्ट्रेंथन करता है, मजबूत बनाता है। तो आपको एलोवेरा जेल निकालना है, उसको अच्छे से पेस्ट की तरह तैयार कर लेना है। Then इसमें हम ऐड करेंगे कर्ड या फिर दही। दही आपके बालों को अल्ट्रा नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, खास करके ड्राई एंड डल बालों को। दही के साथ आपको ऐड करना है एक चम्मच हनी या शहद। हनी आपके मास्क में एक बाइंडिंग एजेंट का काम करता है, यानी कि ये आपके मास्क में, ये आपके hair mask में एक गुड बेस तैयार करता है। एंड इसके अलावा हनी के बेनिफिट्स भी हैं, लाइक ये आपके ड्राई हेयर एंड स्कैल्प को मॉइस्चराइज करता है एंड बालों में शाइन को रिस्टोर करता है। हनी के साथ आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच ऑलिव ऑयल एंड इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से मीन्स बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको इनको मिक्स करना है ताकि सारी चीज़ें एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाएं। एंड एक बार जब ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी आपस में, then आपका hair mask कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी का दिखने लगेगा। जैसा कि देख सकते हो, अच्छे से मिलाने के बाद इसका टेक्सचर क्रीमी हो गया है। तो इस तरीके से आपको इसको फेंटना है, मिलाना है एंड क्रीमी टेक्सचर इसका तैयार हो जाएगा, जिसको आप अपने बालों पर, आप अपने स्कैल्प पर लगाओगे। 20 से 30 मिनट के लिए आप इसको अपने बालों पर छोड़ दो
एंड इसके बाद आप हेयर वॉश कर लो। अगला जो hair mask हम बनाएंगे ये है आंवला एंड मुलेठी hair mask. इस hair mask को बनाने के लिए आप तीन से चार चम्मच आंवला पाउडर आपको लेना है एंड सेम क्वांटिटी में तीन से चार चम्मच आपको मुलेठी पाउडर लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा hair fall की इशूज हो रही हैं एंड आप एक नेचुरल रेमेडी ट्राई करना चाहते हो then इस hair mask को आप ज़रूर ट्राई करना। तो इस hair mask को बनाने के लिए हम यूज करेंगे कोकोनट ऑयल का इंस्टेड ऑफ वाटर। तो आपको धीरे धीरे कोकोनट ऑयल इस मास्क में मिलाते जाना है, तब तक मिलाना है, तब तक ऐड करना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह के लिक्विड टाइप ना हो जाए। इसमें जो मुलेठी हमने यूज़ किया है यानी कि लिकोराइस पाउडर, ये आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को प्रमोट करता है एंड आपके हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है, स्ट्रेंथन करता है by supplying vital nutrients to them. सारी चीज़ें आपने अच्छे से मिला ली, बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लिया। इसके बाद आपको इसको डबल बॉइलिंग मेथड से गर्म करना है। आपने किसी बर्तन में पानी गर्म करना है, then इस बर्तन को जिसमें आपने मास्क बनाया है उस पर डालकर आपको अच्छे से 10 से 15 मिनट के लिए गर्म करना है। Then किसी कपड़े की हेल्प से इसको आप निकाल लो, हल्का ठंडा होने दो ताकि ये लगाने के लायक हो जाए एंड then इसको आप अपने स्कैल्प पर अप्लाई करो। चाहो तो आप अपने बालों पर भी अप्लाई कर सकते हो। ये hair mask आपको hair fall से छुटकारा दिलाएगा एंड हेयर ग्रोथ आपके बालों में दिखने लगेगा।
आंवला आपके स्कैल्प में हेयर ग्रोथ प्रमोट करेगा, आपके बालों के टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा, आपके बालों में थिकनेस लाएगा। अगर आपको थिन हेयर की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा hair loss की प्रॉब्लम है, then आप आंवला का यूज कर सकते हो।
तो गाइस, जैसा कि मैंने तीन hair mask शेयर किया है, तो आपको ये तीनों hair mask लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप में से कोई भी किसी भी एक hair mask को अप्लाई कर सकता है। आपको चूज करना है कि आपको कौन सी प्रॉब्लम है और ये hair mask आपकी किस प्रॉब्लम के लिए इसेंशियल है, किस प्रॉब्लम के लिए आपके लिए इफेक्टिव है। तो ये आप चूज़ कर सकते हो कि आप तीनों में से कौन सा अप्लाई करना चाहते हो। तीनों आपको अप्लाई नहीं करना है, तीनों hair mask आपको एक साथ अप्लाई नहीं करना है, आप अलग-अलग टाइम पे अप्लाई कर सकते हो। इस hair mask को लगाने से पहले एक बात का आप ध्यान रखोगे, आपके बालों में ऑयल नहीं होना चाहिए, प्लस आपके बाल क्लीन होने चाहिए। यानी कि आपने अगर कल या परसों शैम्पू किया है तो आज इस hair mask को लगा सकते हो आप। आपको hair mask स्कैल्प में लगाना स्टार्ट करना है। स्कैल्प में लगाने के बाद आपको अपने पूरे हेयर लेंथ पर भी इस hair mask को लगा देना है। आप 30 मिनट के लिए रेस्ट दोगे, इस hair mask को बालों पर 30 मिनट के लिए रहने दोगे एंड then आप बालों को वॉश कर सकते हो। आप चाहो तो शैम्पू से बालों को वॉश कर सकते हो या फिर नॉर्मल पानी से भी कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना फॉर मोटिवेटिंग मी एंड मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।